Diwali special के लिए बनाएंगे एक और टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम जो recipe बनाएंगे वो करी पत्ते से बनाएंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम हेल्दी सी recipe है। recipe को पूरा देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बनाइएगा ज़रूर। स्पेशली आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग सा है और ये गुजरात की बहुत ही स्पेशल recipe है, लेकिन हम इसमें लास्ट में राजस्थानी टच देंगे। तो recipe को पूरा देखिएगा। तो बनाना शुरू करते हैं हम अपनी मीठे नीम की मठरी। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम मीठे नीम की पत्तियां लेंगे। तो एकदम फ्रेश वाली पत्तियां लेनी है और ये तीस से पैंतीस पत्ती ली है मैंने। इसको मिक्सर का एक जार लेंगे, उसके अंदर डाल देंगे। अच्छे से वॉश कर लिया था पहले। और एक छोटा चम्मच पानी डालेंगे और मिक्सर को चलाएंगे और दरदरा सा पीसेंगे। इसके अंदर मैंने दो चम्मच मिलाया, एक चम्मच पानी और मिलाया है। टोटल मैंने दो चम्मच पानी मिलाया है और ये ऐसा दरदरा पीसना है हमको, एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। तो ये हमारा बन के तैयार हो गया मीठे नीम का पेस्ट। अब एक कप में मैदा ले रही हूँ, बहुत ही कम बना रही हूँ मैं, तो आप जितना चाहे उतना बना सकते हैं। इसके अंदर सिर्फ दो मसाले डालेंगे। थोड़ी सी मैंने हल्दी पाउडर डाला है और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है, यानी आधे आधे चम्मच से थोड़ा कम दोनों मसाले डालें। मैदे के अंदर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो हमने करी पत्ते का पेस्ट तैयार किया था, तो ये पेस्ट बनने के बाद टोटल छोटे दो चम्मच बनाए। इसको मिक्स करेंगे, मोयन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे और सिर्फ दो मसालों से ये मठरी बन के तैयार होगी। तो अब थोड़ा-थोड़ा पानी लेंगे और इसका डो तैयार करेंगे। तो डो हमको बिल्कुल जैसे पराठे और पूड़ी का बनाते हैं वैसा लगा के रखना है। बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं करना है और एकदम टाइट भी नहीं करना है। तो पानी को हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। मोयन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे हम इसमें। तेल का बिल्कुल भी बढ़ते टाइम भी हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम क्रिस्पी करारी सी मठरी बनेगी। ज़रूर से बनाइएगा diwali पर। तो आटा हमारा बहुत ही अच्छे से लग चुका है, देखिए आप। अब इसको हम दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो थोड़ा सा गीला कपड़ा लेंगे और उससे इसको ढक देंगे। तो दस मिनट हो गए और आटा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। तो इसके पेड़े बना लेते हैं। तो चार पेड़े बनाऊंगी मैं इसके। अब चकले के ऊपर हम थोड़ा सा मैदा डाल देंगे और इसकी चपाती बेलेंगे। तो चपाती हमको बिल्कुल भी बहुत ही ज़्यादा पतली भी नहीं करनी है और बहुत मोटी भी नहीं रखनी है। मठरी का शेप आप अपने इच्छा अनुसार जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं।
बहुत ही आसान है इस मठरी को बनाना। तो चपाती हमारी बन के तैयार हो गई और इसकी मोटाई हमको ऐसी रखनी है। तो आज जो मैं मठरी बना रही हूँ स्टिक वाली मठरी बना रही हूँ। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। तो ये सिर्फ इसके दो ही पीस करूँगी मैं, लंबी बनाऊँगी थोड़ी सी। ऐसी बनी है ये हमारी मठरी। तो सारी हम ऐसी बना लेते हैं। और गैस के ऊपर मैंने तेल अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया था, तो इसके अंदर मठरी डाल देंगे हम। तो इसको हमको मीडियम फ्लेम पे रखना है। तेज़ गर्म करने के बाद में इसकी फ्लेम मीडियम कर देनी है, लो बिल्कुल भी नहीं करनी है। और ये एक से डेढ़ मिनट में अच्छे से एक साइड से सिक जाएगी और फिर आधा मिनट और लगेगा पलटने के बाद में। दो मिनट के अंदर ये पूरी बन के तैयार हो जाएगी। जब तक ये ऊपर नहीं आ जाती तब तक हम इसको बिल्कुल भी रोटेट नहीं करेंगे। तो डेढ़ से दो मिनट होने आए और ये बहुत ही अच्छे से सिकने लगी एक साइड से, तो हम इसको थोड़ा सा पलट देते हैं और पलटने के बाद हम आधा मिनट और रखेंगे और फिर इसको निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ये मठरी और फटाफट से बन के तैयार हो जाती है ये। ऐसे ही हम सारी डाल देते हैं। अब अब जितने चाहे उतने मैदे की बना सकते हैं। मसाले में हमने कोई ज़्यादा डाला नहीं है तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। बस तलते टाइम आपको ध्यान रखना है कि आँच को मीडियम फ्लेम रखना है, ज़्यादा तेज़ भी नहीं रखना है और एकदम कम भी नहीं करना है। तो सारी मठरी हमारी बन के तैयार हो गई है। तो देखिए आप, एक कप मैदे के अंदर हमने इतनी सारी मठरी बना ली। तो ये वाली जो मठरी है वो गुजरात में खाई जाती है क्योंकि वो मिर्ची मसाला कम खाते हैं। अभी हम राजस्थान वाली बनाएंगे। तो एक कोई भी आप कंटेनर ले लीजिए और उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधी चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच मैंने इसके अंदर चाट मसाला डाला। तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो मठरी हमने बनाई है वो इसके अंदर डाल देंगे और फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लेकिन ये हमको मसाला जब मिलाना है जब आप मठरी को सर्व कर रहे हैं उस समय, क्योंकि नमक रहता है तो मठरी थोड़ी सी फिर नरम हो जाएगी। तो आपको जब खाने हो तभी आप इस मसाले को मिलाएं।
तो डिब्बे को हम अच्छे से घुमाएंगे तो सारा मसाला एक जैसा मठरी के ऊपर लग जाएगा। देखिए आप, बहुत ही चटपटी और एकदम क्रिस्पी करारी सी मठरी बन के तैयार हो गई और बनाना कितना आसान है। तो कैसी लगी आपको diwali special की ये स्पेशल सी recipe? ज़रूर बनाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसमें गुजराती टेस्ट भी है और लास्ट में हमने राजस्थानी टच भी कर दिया इसमें। तो दोनों ही टेस्ट आप इंजॉय कर सकते हैं, जैसे भी चाहें वैसे बनाकर। और शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.